Hey friends, hi, welcome back to my channel. और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मैं हूं शाइनी। कुछ दिन पहले इंस्टाग्राम पे मैंने एक पिंक कलर के गाउन के साथ अपना एक फोटो अपलोड किया था और उसके बाद से काफी सारे ऐसे रिक्वेस्ट आए कि मैं उस लुक को रिक्रिएट करूं आप लोगों के साथ। मैंने कैसा Makeup किया था पिंक कलर के गाउन के साथ या फिर पिंक कलर के इंडो वेस्टर्न ड्रेसेस के साथ कैसा Makeup करना चाहिए, तो ये सारे रिक्वेस्ट मेरे पास बहुत से आने लगे। तो इसीलिए मैं आज इस लुक को शेयर करूंगी आप लोगों के साथ। ये बहुत ही सिंपल एक easy makeup day time tutorial है। #EIDSPECIAL series का ये थर्ड makeup look है। अगर आप ईद वाले दिन कोई भी पिंक कलर का इंडो वेस्टर्न गाउन या फिर कुछ भी ड्रेस पहनना चाहते हैं तो इस लुक को आप इजीली दिन में कैरी कर सकते हैं। बहुत ही सटल और क्लासी लुक है ये और आई makeup तो इसकी जान है। तो बिल्कुल टाइम वेस्ट किए बिना मेरे आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले होल फेस पर लोटस का बेसिल टोन टोनर स्प्रे करके मैंने उसे डैब डैब करते हुए अब्जॉर्ब होने के लिए छोड़ दिया। फिर गुड वाइब्स का pomegranate जेल होल फेस पर अप्लाई किया एंड फिर मैंने बायोटिक का जो सनस्क्रीन है SPF 40 वाला उसे अप्लाई किया है। जैसे कि ये एक डे टाइम लुक है इसीलिए मैंने सनस्क्रीन अप्लाई किया है और कोई फाउंडेशन अप्लाई नहीं किया। सिर्फ फेयर एंड लवली का जो BB cream है उसे मैंने अप्लाई किया एक डैम ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से और उसे मैंने अपने होल फेस, नेक, ईयर्स और हाथों पर भी उसे अप्लाई किया है। फिर मैंने कंसीलर अप्लाई किया है, NY Bae का कंसीलर। ये कंसीलर काफ़ी क्रीमी है और काफ़ी अच्छा है अंडर आइज़ को कंसील करने के लिए और अपने फेस को हाईलाइट करने के लिए मैं इस कंसीलर को इस्तेमाल करती हूँ। कंसीलर को एक डैम ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से मैंने ब्लेंड कर लिया है अच्छे से। ये एक डे टाइम लुक है इसीलिए कोई बोल्ड makeup look मैं नहीं क्रिएट कर रही हूँ, एक सटल सा मिनिमम Makeup मैं अप्लाई कर रही हूँ। जॉनसन्स बेबी के लूज़ पाउडर से मैंने अपने फेस पर 2 मिनट के लिए उस पाउडर को अप्लाई किया है और बेक के लिए मैं छोड़ दूँगी। आईब्रो से एक्सेस पाउडर को मैंने रिमूव किया, उसके बाद मैंने अपने आईब्रो के नेचुरल शेप में ही उसे ड्रॉ किया है ADS के ब्लैक आईब्रो पेंसिल से। फिर मैंने स्पूली की मदद से प्रोडक्ट को अपने आईब्रोज पर डिस्ट्रीब्यूट कर लिया। मैंने एक बोल्ड आईब्रो ड्रॉ किया है ताकि वो बहुत ही अच्छा लगे पिंक कलर के ड्रेस के साथ। फिर मैंने लैक्मे का जो SPF वाला जो कॉम्पैक्ट पाउडर है उसको एक लूज पाउडर ब्रश की मदद से लेकर मैंने अपने फेस से एक्सेस पाउडर को रिमूव किया और मैंने पूरा Makeup को सेट कर लिया है। अपने ईयर्स पर भी अप्लाई किया है और अपने नेक पर भी मैंने उसी पाउडर को अप्लाई किया है। अब करते हैं आई makeup. आई makeup के लिए मैंने यहाँ पर ADS का आई शेडो पैलेट लिया है। उसके बाद एक ब्रश की मदद से लाइट पिंक कलर मैं अपने होल आईलिड पर अप्लाई कर रही हूँ एज अ ट्रांजिशन शेड। फिर इसी कलर को मैं थोड़ा सा डार्कर शेड में अपने आउटर कॉर्नर्स पर अप्लाई कर रही हूँ और फिर कलर को बिल्डअप कर रही हूँ। मैं यहाँ पर कट क्रीज करूँगी, हाफ कट क्रीज, इसीलिए मैंने कंसीलर ब्रश लिया है और NY Bae के कंसीलर से मैंने हाफ कट क्रीज यहाँ पर ड्रॉ किया है। फिर इसी कट क्रीज के ऊपर मैंने एक शिमरी सा डार्क पिंक कलर अप्लाई किया है उसी ब्रश की मदद से।
ब्रश से प्रोडक्ट ठीक से अप्लाई नहीं हो रहा था, इसलिए मैंने अपने फिंगर्स की मदद ली है और फिंगर से पूरा जो पिगमेंटेशन है वो पूरा निखर के आया, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। मैंने अपने फिंगर की मदद से एक हाफ कट क्रीज वहाँ पर ड्रॉ किया। उसके बाद मैंने एक ब्लेंडिंग ब्रश की मदद से हर चीज़ को ब्लेंड कर लिया है। लाइट पिंक कलर लेकर पूरा आई को एकदम ब्लेंड, ताकि कोई हार्श लाइन ना रहे, इसीलिए मैंने अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। उसके बाद अब बारी है आईलाइनर की। आईलाइनर के लिए मैंने अपना favourite Lakme Insta black eyeliner लिया है। उसके मैं एक नेचुरल सा, एक सिंपल सा विंग्ड आईलाइनर ड्रॉ करूंगी ताकि उतना ज़्यादा ड्रामेटिक भी ना लगे और पूरा लैश लाइन के करीब करीब लगे और लैश लाइन को अच्छे से डिफाइन करे। मस्कारा अप्लाई करने के बाद ये है मेरा कंप्लीट आई makeup look. मुझे ये तो पिंक कलर काफ़ी अच्छा लगा और मैंने अपने इनर कॉर्नर को उसी पिंक कलर से हाईलाइट किया है ताकि एक बहुत ही अच्छा सा यूनिक लुक आए। उसके बाद मैंने NY Bae का कोल स्टिक से मैंने बस आउटर कॉर्नर्स पर ही उसे अप्लाई किया है और उसके बाद मैंने लोअर लैश लाइन पर भी पिंक कलर को अप्लाई किया है ताकि जो कलर्स है वो एकदम ब्लेंड हो जाए अच्छे से। और मुझे ये I look बहुत अच्छा लगा। बॉन्जोर पेरिस का brown eye pencil favourite contour stick है मेरा, उससे मैं अपने नोज़ कॉन्टूर करूंगी और मैं अपने चीक्स कॉन्टूर नहीं करूंगी। उसके बाद LA colours का आई शेडो पैलेट से मैंने ये ग्लिटरी सा एक हाईलाइटिंग कलर लिया है, उससे मैं अपने नोज़ और अपने ब्राउ बोन्स को हाईलाइट करूंगी। फिर ADS के उसी आई शेडो पैलेट से मैं एक बहुत ही सटल सा एक कोरल कलर लूँगी, उससे मैं ब्लश की तरह अप्लाई करूँगी क्योंकि इतना ज़्यादा पिंक है फेस पर, तो इसीलिए मैंने coral colour, light pink colour apply किया है एज अ ब्लश, थोड़ा सा ब्राउनिश कलर है। ग्लैम 21 का lip liner in the shade nude, उसे मैंने अपने होल लिप्स पर एज अ लिपस्टिक अप्लाई किया है, बहुत ही मैट है। उसके बाद मैंने मेबलिन का जो ग्लिमर लिप ग्लॉस है उसे मैंने अप्लाई किया है, पिंक कलर है ये और बहुत ही ब्यूटीफुल कलर है, एकदम लुक को चेंज कर दिया इस लिप ग्लॉस ने। एंड ये है मेरा फाइनल लुक। और फाइनल लुक जाने से पहले मैंने सोचा थोड़ा सा हाईलाइटिंग करते हैं। मेरे काफ़ी सारे व्यूअर्स मुझसे पूछते हैं कि मैं हाईलाइटर क्यों नहीं इस्तेमाल करती हूँ, ये डे टाइम लुक है, फिर भी मैंने थोड़ा सा हाईलाइटिंग किया है। हाईलाइटर के लिए मैंने इस्तेमाल किया है ब्लू हेवन का शिमर डस्ट और ये काफ़ी अच्छा हाईलाइटर है। मैं ज़्यादातर हाईलाइटिंग पसंद नहीं करती हूँ, लेकिन ये है मेरा final look after using the highlighter और ये लुक टर्न आउट हुआ बहुत ही ब्यूटीफुली। और मैंने इसे एक गाउन, पिंक कलर के जो गाउन के साथ इसे वेयर किया था। आप चाहे तो इसे पिंक कलर के किसी भी ड्रेस के साथ इस लुक को कैरी कर सकते हैं। I hope आज का वीडियो हेल्पफुल है। आज के लिए इतना ही, बाय बाय।